ये भी पता लगा है कि राखी बंधवाने गए भैया, पहले फिर उसका हाथ पकड़ा और उसको कमरे में लेकर गए, फिर उसको पाँच सात मिनट कुछ सिखाया, मोरे राखी के बंधन को निभाना सीमा, अच्छा भैया मोरे, अरे मैंने सैया बोल गई मैं, भैया मोरे राखी के बंधन को निभाना, बिल्कुल बिल्कुल। अब भैया मोरे राखी के बंधन को निभाना, अपने जीजू को कहीं काम पे लगाना, ओ भैया मोरे चार चार बच्चों को सेट करा जाना, ओ भैया मोरे छोटे का खतना भी कराना, ओ भैया मोरे। ऐसे बोली थी कि कैसे बोलना है। मेरा भाई क्लास देता है पूरी, ऑनलाइन भी क्लास देता है, फेस टू फेस भी उसको क्लास देता है मेरा भाई कि क्या बोलना है, कैसे बोलना है, कौन सा गाना बोलना है, कौन सा संगीत निकालना है, कौन सा सुर निकालना है, कौन सा सुर छोड़ना है, कौन सा पकड़ना है। ये एपी सिंह जी बहुत अच्छे से जानते हैं, ठीक। ये वही उसको समझाते हैं उसको बोलने के लिए। आप आरती करते इसको देखो, उल्टी आरती कर रही है और बहनें राखी ऐसे बांधती हैं। सचिन जीजू है एपी सिंह का, क्या है जीजू, जीजा जी, मतलब जीजा जी। अब एपी सिंह जी बिल्कुल उन्होंने कहा तन से मन से धन से हो सकता है मेरा भाई बहुत दयालु है एपी सिंह, मेरा भाई बहुत दयालु है। क्या हुआ अगर वो मुझसे रखड़ी नहीं बनाने आए, क्योंकि मैं फ्रेम नहीं हूं ना, मेरा नेम फ्रेम नहीं है, मेरी टीआरपी नहीं है। ये मेरा भाई वहीं जाता है जहां इसकी टीआरपी हो, जहां नेम फ्रेम हो, जहां कोई चर्चा में हो। दुनिया की आज भारत में इतनी महिलाएं हैं जो एवरेस्ट पे चढ़ गई, जिन्होंने तिरंगे लहरा दिए जाकर, जो पीटी उषा जैसी, जो और मैं कितनी आपको दिखा दूं, जिन्होंने पहली महिला जिन्होंने हवाई जहाज उड़ा दिया, उनसे तो राखी बंधवाने नहीं गए, गर्व से जाते उनके साथ राखी बंधवाने। ले बहन बांध राखी, तूने जो काम किया मुझे फक्र महसूस है, तू मेरे भारत की, मेरे सनातन की महिला। उस मुसलमानी से, उस मुसलमानी से जिसका कोई कद्दार ही नहीं है, जो गद्दार है देश के लिए, उससे राखी बंधवाने क्यों? सिर्फ नेम और फ्रेम चाहिए कि मुझे कवर करो, ओ मेरी कवरेज करो, आओ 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 मीडिया वालों मुझे कवरेज करो, मुझे कवरेज करो, बस कवरेज चाहिए। मैं बहुत हैरान हूं, बहुत परेशान भी हूं कि भैया को सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटीज ही क्यों आती हैं, पॉजिटिव क्यों नहीं ये चलते? हमेशा नेगेटिव, सिर्फ और सिर्फ। ये पहले वॉच करेंगे कुछ दिन कि कहाँ कहाँ चल रहा है नेम फ्रेम का काम, जहां देखेंगे मामला हाईलाइट हो गया वहां मेरे भैया जाके अपने आप ही कूद जाएंगे, कोई बुलाए चाहे ना बुलाए, भैया मेरे अपने आप आ जाए। सुनो सुनो सुनो, पूरी मीडिया आधे आधे से कम सनातनी और हमारे, मतलब मैं योगी महाराज जी से पूछना चाहती हूँ, मोदी जी से पूछना चाहती हूँ, सिर्फ सनातन में यही कुछ रह गया है? सीमा हैदर रह गई, कोई मुद्दा नहीं तुम लोगों को, मीडिया वालों को कोई कुछ नहीं। एक पूछ रही है, ऐ सीमा जी क्या क्या बनाना आता है, है सीमा जी क्या बना लेती हो?
शर्म आनी चाहिए यार, तुम मीडिया वाले हो, तुम कोई ढंग का सवाल कर लो। और सीमा जी ये भी पूछ लो, सीमा जी साड़ी पहनती हो, पेटीकोट में नाड़ा पहनती हो कि लास्टिक होता है, ब्लाउज के नीचे कुछ पहनती हो कि ऐसे ही ब्लाउज पहनती हो? मतलब तुम लोगों का बस नहीं चलता, तुम लोग ऐसे ऐसे भी सवाल पूछ लो। तुम लोग ऐसे चढ़ गए, तुम लोग, तुम लोगों ने, मीडिया वालों ने उसको पूरे भारत की हीरोइन बना दिया, जबकि वो गद्दार है देश की। कुछ नहीं हुआ, गद्दार महिला गलत तरीके से देश में आई और मेरी बच्चियों को, मेरे सनातन की बच्चियों को और मेरे भारत की बच्चियों को गलत संदेश दे रही है। ठीक, मैं कहती हूँ मीडिया वालों, एक बार सीमा की जगह अपनी बहन बेटी को, मैं पूरे भारत के लोगों से जो इसका समर्थन कर रहे हैं, जो मीडिया वाले समर्थन कर रहे हैं, जो लोग इसका समर्थन कर रहे हैं, एक बार, एक बार अपनी बेटी और बहन को सीमा की जगह रखकर देखो। एक बार के तुम्हारी बेटी या तुम्हारी बहन कोई भी तुम्हारी रिश्तेदारी में जो क्लोज की हो, जाओ यहां पर आग लगे, छोड़कर चार बच्चों को लेकर भाग जाए, तो फिर बताना आप पत्रकार महोदय कि आप लोगों के दिल पे क्या बीतती है। कहना बहुत आसान होता है, दूसरे के घर में आग लगे तो हाथ सेको, सेको ठंड में हाथ सेको, जब अपने घर में आग लगे तो पानी भागते फिरो के पानी कहाँ मिलेगा। लोग कह रहे हैं पाकिस्तान से aasthamaa की सेटिंग आ गई, aasthamaa को फंडिंग आती। आ जाओ भैया, हिस्सा ले लो बीच में से, आ जाओ, मेरी कापी बैंक की लो और बैंक में जाओ, बैंक ऑफ इंडिया जाओ, पता करके आओ aasthamaa के अकाउंट में कितने पैसे हैं, कितनी फंडिंग आई है। इनके भौंकने से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये कुत्ते भौंकते रहेंगे। कुत्तों के भौंकने से कारवा कभी नहीं रुकता, याद रखना। क्या कुत्तों के भौंकने से कारवा कभी नहीं रुकता। मैं भीड़ में हूं तो भी मैं बहुत हूं, मैं अकेली हूं भीड़ से तो भी मैं बहुत और सच्चाई का साथ दूंगी। ये कुछ भी बोले, ये जो कल ढोंग हुआ है ना, ये प्रॉपरली एक सेट करके ढोंग हुआ है। मैं उनकी मद-, मदर भी आई हुई थी शायद भैया की, तो पहले तो मैं माता जी आपको चरण स्पर्श कहूंगी, मेरी माँ हो आप, मेरी माँ की उम्र की हैं, तो मैं चरण वंदना कहूंगी। मैं अपनी माँ से जरूर पूछूंगी कि मेरी माँ को कल पता नहीं था कि वहां पर तो राखी थी नहीं, कल तो राखी थी नहीं, कल राखी नहीं थी जो आप लोग राखी बंधवाने चले। आज भी जो बहनें हैं, जो बहनें हैं, 140 करोड़ की आबादी है ना, उसमें से जो मेरी बहनें हैं सब अपने दिल से ही भाइयों को प्यार करती हैं। क्या समझे, कोई ऐसे प्यार नहीं करता, सब दिल से बांधती हैं, पर अपने भाइयों को नक्षत्र के, अपने पंडितों के हिसाब से कि कितने टाइम से कितने टाइम तक मैं अपने भाई को राखी बांधूं और मेरा भाई सुरक्षित रहे। मेरा भाई सुरक्षित रहेगा, मेरा भाई सुखी रहेगा तो मेरे माँ बाप को सुखी रखेगा। क्या समझे पत्रकार महोदय, मुंह उठा के किसी टाइम आपने क्यों नहीं अपने भाई को कल बांध दी?
क्यों नहीं बांधी आपने कल अपने भाई को राखी? और अपने लोगों को क्यों नहीं कहा, स्टाफ को कि आज राखी बांधो? क्यों नहीं कहा? आज क्यों बांध रहे हैं सब, कल क्यों बांधेंगे? सर एक रिश्ते को गलत नाम दे दिया गया था, जिस वजह से ये सारा सारा प्रोपोगंडा ये उसी वजह से हुआ है। बाकी राखी कल नहीं थी। क्या है वो किसी टूल किट का हिस्सा, पाकिस्तान नहीं है वो।
हाँ।
वो चौथी के पांचवी जगह उसकी शादी हो गई, आप लोगों ने उसको बना दिया हीरोइन।
हाँ, हाँ। हाँ।
अरे जूता उतार कर मारूं मैं ऐसी महिला के मुंह पर जिस महिला को आप लोग नचा नचा फिर रहे हो।
हम्म।
शर्म नहीं आती उसको? उसको पता है अभी मेरे पर केस चल रहे हैं और ऐसे में पानी का गिलास हलक से नीचे नहीं उतरता।
हाँ, बिल्कुल।
सुनो भाई पत्रकार महोदय, भाई के करने से संविधान नहीं बदलेगा, भाई के कहने से इसको क्षमा नहीं किया जाएगा, ठीक है।
हाँ। हाँ। हाँ।
इसको भाई के कहने से ये नहीं कि भाई ये पाकिस्तान जा रही थी, अरे नहीं नहीं मैं एपी सिंह वकील, अरे रहने दो मोदी, अरे मंत्री जी रहने दो, प्रधानमंत्री जी कहे ठीक ठीक एपी सिंह ने बोल दिया रख दो।
हाँ।
एपी सिंह जी ने तो उन बच्चों को भी बचाने की कोशिश की थी जो लड़कों को फांसी होगी निर्भया के, है ना, तब भी एपी सिंह ने अपना पॉजिटिव रोल निभाया था, उन लड़कों के लिए क्षमा याचिका लगाई थी।
हम्म। हाँ, हाँ। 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 हाँ, बिल्कुल लगाई थी।
हो गई फांसी?
हाँ।
हुई कि नहीं हुई फांसी?
बिल्कुल हुई है।
हुई है ना। तो फिर संविधान से चलता, कानून से चलता है ये, एपी सिंह से नहीं चलता ये देश।
हाँ।
और बिल्कुल ये महिला को, कलमुही को, कुल्टा को उठाकर पाकिस्तान भेजना चाहिए। यहाँ पर जितना मैं बता दूं, ये भारत नुकसान खाएगा और बहुत बड़ा खाएगा, और तुम मीडिया वाले उस नुकसान के जिम्मेदार भी होगे कहीं ना कहीं। अरे तुम्हें क्या जरूरत है उसके घर जाने की?
हाँ।
ये मीडिया क्या दिखाना चाहती उसका?
हाँ।
तुम, तुम लोगों का बस नहीं चलता, तुम लोगों तो कहो अरे सीमा जी साड़ी यहीं पहनती हो कि साड़ी वहां भी पहनती थी, अरे तुम्हारे पेटीकोट में नाड़ा है कि तुम लास्टिक पहनती हो, अरे ढीला तो नहीं होता, कस के बांधा है, तुम ब्लाउज पहनती हो, ब्लाउज के नीचे भी कुछ पहनती हो क्या ऐसे ही पहन ले?
हाँ, हाँ। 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 हम्म।
तुम्हारा मीडिया वालों का बस नहीं चलता, तुम लोग क्या क्या उससे सवाल पूछो।
हम्म। हम्म।
अरे भैया क्यों उसके घर जाते हो, क्यों उसको हाईलाइट करते हो?
हम्म। हम्म।
आज जब हमारे भाई को पता लगा, देखते रहे लगातार एक महीना के, अरे ये तो मैटर बहुत उठ गया है सीमा हैदर का, तो मेरे एपी सिंह भाई की शुंट करके एंट्री हो गई, क्योंकि मेरे भाई की वहीं एंट्री होती है जहां नेगेटिविटीज हो, मेरा भाई वहीं जाएगा।
हाँ, हाँ। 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 तो आप वहां पे हाँ।
और प्यार तो उसने हैदर से भी किया था, हैदर से पहले भी एक बंदे को प्यार किया था, ये भी प्यार था, फिर हैदर से किया वो भी प्यार था, फिर वहां पर जो मुसलमान बता रहे हैं कि हमें बुलाती थी, हमसे पैसे लेती थी, कमरे में हमारे साथ जाती थी, वो भी प्यार था।
हाँ। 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 हाँ।
है यहाँ पर सबको प्यार बखेरी प्यार था, मीडिया वालों को कह रही भाभी को जाने दोगे, बताओ अपनी भाभी को जाने दोगे, तो ये भी प्यार है।
हम्म। हाँ। हाँ।
ये कैसा एपी सिंह को प्यार नजर आ गया है?
हाँ।
भैया कम से कम आप लोगों को इतना तो सोचना चाहिए कि वो किसी टूल किट का हिस्सा हो सकती है।
हम्म।
राजीव गांधी के पास भी एक महिला आई थी और उसके बाद उनका खेल खत्म हो गया।
हाँ।
तो ये किसके पास जाना चाहती, किसको लेना चाहती?
हाँ, हाँ।
ये अपने बच्चों को अरे एक बात बताओ, इस महिला को इतने लोगों से बात करती थी, हाँ। कोई और लड़का नहीं मिला क्योंकि इसको चाहिए था मंद बुद्धि।
हाँ।
देखो भैया बिल्कुल वो लप्पू है, झिंगू है, बांदर से मुंह वाला, आम की चूसी हुई गिटक, जो हम अच्छी तरह चूस चूस के चूस चूस के जब उसका सारा माल मत्ता खा जाते फेंक देते ना, ये वो है।
हाँ। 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 हाँ।
ठीक, उसको वैसे ही सीमा को चाहिए था, क्योंकि सीमा को आपने देखो, देखो भाई एक बात बताओ, सीमा उसके घर आई, मीडिया में किसको ज्यादा आना चाहिए था?
हाँ। हाँ बिल्कुल।
सचिन को। सचिन को ऐसा करके मुंह आगे हाथ कर देती है, सचिन को वो बोलने नहीं देती। वो सचिन को तो बस इतना आता है, ऐसे प्याल छ्याल हो गया, प्याल छ्याल, मैं इससे प्याल करता हूँ, आलू का परोंठा, पानी का गिलास, छीमा तेरी याद में, भूख लगे ना प्याज।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ। हाँ।
आलू के परोठों से प्यार नहीं होता, उसको यही आता लप्पू को, ये झिंगुड़ सा यही कर सकता है।
हाँ।
ये आलू के परोठे फेयर एंड लवली, तेरे को मैं ला दूंगा फेयर एंड लवली, साले नाम लेना सीख पहले, Fair and Lovely, Fair and Lovely ला दूंगा, खून का कतला कतला मैं भी बहाऊंगा, कतरा तेरे अंदर नहीं खून का है, बहाएगा तू क्या?
हाँ। हाँ। हाँ।
ये हैदर के लिए कह रहा है कि वो खून का कतरा कतरा बच्चों को लाने के लिए बहाएगा, तो मैं भी कतला कतला बहा दूंगा। अरे एक कतले से ज्यादा तेरे ऊपर खून नहीं है, कतला निकल गया तो तू डेड बॉडी बन जाएगा। तो कहने का मतलब है ये फालतू की बात है, ये फालतू की बकवास ये अपने तक रखे, ठीक है। ये सिर्फ ढोंग कुछ नहीं है, ढोंग है। एक महिला जो इतनी पीड़ित है, जिसके दिमाग पे इतना बोझ है कि मुझे रखेंगे या भेजेंगे, मुझे मारेंगे या जिंदा छोड़ेंगे, भैया वो टिकटॉक बना रही है, हैं, देखिए उसकी टिकटॉक, और वो क्या क्या कर रही है, कैसे कैसे कर रही है।
हाँ। बिल्कुल देखिए।
मैं तो कहती हूँ आम कोई आम महिला हो ना, उसकी आवाज ना निकले।
हाँ।
हमारे ऊपर कोई बात आ जाए ना तो हम डिप्रेशन में पड़ जाते हैं, कुछ खा पी नहीं पाते हैं। और वो इतनी बेशरम महिला है और उसका सपोर्ट कर रहे हैं ये लोग सनातनी।
हम्म।
भाई बिल्कुल सपोर्ट करो सीमा हैदर का। कौन? सीमा हैदर, सीमा हैदर, सीमा हैदर का सपोर्ट करो।
हम्म। हैदर, बिल्कुल।
और भगवान करे जिनको सीमा हैदर अच्छी लगती है, उसकी बहन, उसकी बेटियां, उसकी पत्नियां सीमा हैदर जैसी हो। और उनको भी अगर अपने बच्चे दो हैं, उनके पास चार है, छह है, एक है, अगर किसी यार के साथ उनकी बात होती है ना तो यार को लेकर फुर हो जाएं। फिर मुझे ये लोग बताएं कि कितनी पीड़ा हुई दूसरे के घर में, है ना, मतलब मीठा मीठा गप गप, कड़वा कड़वा थू थू। ये ऐसे सनातनी जो सपोर्ट कर रहे हैं, इनको शर्म आनी चाहिए। अन-, अनुभव जो हमारा, अ, मिलिट्री में था, याद है कैसे मारा था उसको, ये वो ही वहीं से आई हुई है।
बिल्कुल बिल्कुल याद है।
सनातनियों तुम डूब के मर जाओ, शर्म आनी चाहिए तुम्हें, डूब के मर जाना चाहिए। ये वो ही, वो ही पाकिस्तान से आई है जिससे तुम्हारे अनवर को बुरी तरह मारा था। और हमारे वो पंजाब का क्या नाम था लड़के का, उसको मारा था, मैं उसी सरबजीत को, सरबजीत को उसकी बेटियां साल साल की थी, मैं वहीं से हूँ, मैं वहीं से हूँ।
सरबजीत।
बाईस साल बाद उस बच्चे की लाश दी थी, बाईस साल बाद लाश दी थी, जिंदा नहीं दिया था कि सरबजीत बताएगा मेरे साथ क्या क्या हुआ।
बिल्कुल। जी।